नमस्ते बच्चों, आज हम बादलों को घिरते देखा है का तीसरा पद पढ़ेंगे। आइए हम तीसरे पद की शुरुआत करते हैं। ऋतु वसंत का सुप्रभात था। सुप्रभात मतलब सुबह थी वसंत ऋतु का। मंद मंद था अनिल बह रहा, हल्की हल्की हवा चल रही थी। बाल ऋण, बाल ऋण का अर्थ होता है ए लाल यंत्र का सूर्य की मृदु किरणें थीं। मृदु का अर्थ होता है कोमल। अगल बगल स्वर्णिम शिखर थे। एक दूसरे से विरहित हो, विरहित का अर्थ होता है अलग, अलग अलग रह कर ही जिनको सारी रात बितानी होती। निशा काल से चीर अभिशापित बेबस उस चकवा चकी का, चकवा चकी पक्षी है, बंद हुआ क्रंदन, क्रंदन का अर्थ होता है रोना, शोर, फिर उनमें उस महान सरोवर के तीरे शैवालों की हरी दरी पर प्रणय कलह छिड़ते देखा है, बादलों को घिरते देखा है। प्रणय कलह का अर्थ होता है प्रेम पूर्वक झगड़ा, प्रेम में जो लड़ाई होती है उसको कहा गया है। शैवालों का अर्थ होता है पानी पर पड़ी काई, काई मतलब जो जहाँ पे हम स्लिप कर जाते हैं। तो देखिए बच्चों, तीसरे पद में कवि हिमालय की प्राकृतिक सौंदर्य और पक्षियों की कलरव, कलरव मतलब आवाज, चकवा चकवी जैसे पक्षी के बारे में बताते हैं। कवि कहते हैं कि बसंत के मौसम में एक सुबह शीतल और मंद और सुगंधित वातावरण तथा किरणों वाले बाल सूर्य के प्रकाश में चमकते हुए शिखरों वाले पक्षियों को विभिन्न क्रीड़ाओं में मग्न देखा है। मतलब अपनी क्रियाकलापों में पक्षी क्या हैं, मग्न हैं। इस मौसम में मतलब बसंत ऋतु के मौसम में आसपास के प्रदेश तथा उमस भरे मैदानों की गर्मी से व्याकुल अनेक प्रकार के पक्षी आकर अपना समय व्यतीत करते हैं। कहाँ पर? हिमालय पर। चकवा नामक जो पक्षी है विरहपूर्ण जीवन व्यतीत करते हैं। चकवा नामक जो पक्षी हैं वो रात में एक दूसरे से, मतलब चकवा चकवी पति पत्नी है, रात के समय एक दूसरे से अलग होकर विरहपूर्वक जीवन व्यतीत करते हैं। कवि कहते हैं कि चकवा और चांद का प्रेम होने के कारण वह वृक्षों की अगली डाली पर बैठकर रात बिताने के लिए बाध्य हैं। कुछ समय तक शांत रहने के बाद इसी तालाब के किनारे उनमें अक्सर प्रणय कलह आरंभ हो जाता है। यह स्थान हरी घास से घिरे क्षेत्र के रूप में बड़ा ही सुंदर दिखाई देता है। कवि ने इस तीसरी पंक्ति में हिमालय की प्रकृति के सौंदर्य, पक्षियों का कलरव और चकवा चकवी के बारे में बताया है।
अगला है दुर्गम बर्फानी घाटी में, ध्यान दीजिए, दुर्गम बर्फानी घाटी में शत सहस्त्र फुट ऊंचाई पर अलख नाभि से उठने वाले, ठीक है, अलख नाभि का अर्थ होता है अलकनंदा, निज के ही उन्मादक परिमल, उन्मादक का अर्थ होता है उन्माद से पूर्ण, परिमल का अर्थ होता है सुगंध, के पीछे धावित, धावित का अर्थ होता है दौड़ना, हो होकर तरल तरुण कस्तूरी मृग को, कस्तूरी की मृग की बात की गई है, मैं बताऊंगी बाद में, अपने पर चिढ़ते देखा है, बादल को गिरते देखा है। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, कवि ने सैकड़ों फीट ऊंचे पर्वतीय प्रदेश की सुंदरता और अखलनंदा के प्रदेश में, अखलनंदा एक प्रदेश है जहाँ कस्तूरी नामक एक जानवर रहता है और कस्तूरी मृग हिरन को कहा, मृग हिरन को कहा गया है, कस्तूरी मृग की चिढ़न का वर्णन किया है। कवि कहते हैं कि हिमालय के दुर्गम और बर्फीले प्रदेश में सैकड़ों फीट की ऊंचाई पर, हिमालय जो पर्वत है उसके सैकड़ों फीट की ऊंचाई पर न ये अलख नाभि मतलब अलकनंदा नामक एक जगह है जहाँ पे मृग रहता है। ठीक है, मृग मतलब हिरन रहता है और मृग के अंदर ही कस्तूरी ही रहता है, उसके शरीर के अंदर ही रहता है, पर कस्तूरी का जो सुगंध है वो इतनी तेज और इतनी अच्छी है कि हिरन उस सुगंध को महसूस कर कर उसे खोजने के लिए पूरा जंगल भटकता रहता है, पर वह इस बात से अनजान है कि वो जिसके लिए दौड़ रहा है, धूप रहा है, वह चीज़ उसके स्वयं के शरीर के अंदर है। वह अपने शरीर के अंदर झांक के देखे तो उसे कस्तूरी मिल जाएगी। ठीक है, इस प्रकार क्या होता है, जब कस्तूरी नहीं मिलता है मृग को, जो कि उसकी अपनी ही नाभि में है, तो वो क्या होता है, अपने ऊपर ही चिढ़ता है और ना पागल होकर इधर उधर भटकता है। ठीक है बच्चों, इस पंक्ति में कवि ने सैकड़ों फीट ऊंचाई पर्वतीय प्रदेश की सुंदरता और अखलनंदा के प्रदेश में व्याप्त कस्तूरी मृग की चिढ़न का वर्णन किया है। कवि कहते हैं कि हिमालय के दुर्गम और बर्फीले प्रदेश में सैकड़ों फीट की ऊंचाई पर अलकनंदा के किनारे के प्रदेश में घूमते हुए कस्तूरी मृग अपने ही नाभि से उठती हुई सुगंध की तीव्र गंध से पागल होकर इधर उधर भटक रहा है और अपने ऊपर चिढ़ रहा है कि मुझे वह सुगंध कहाँ से आ रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा है। पांचवा पद हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। धन्यवाद।